ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
Akashvani का एफएम गोल्ड चैनल सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्ज पर स्वागत करती हूँ आप सभी का कार्यक्रम किसान की बात में। जी हाँ साथियों, एक ऐसा कार्यक्रम जो आपको जानकारी के साथ साथ बहुत कुछ ऐसी बातें बता देता है जो आपके लिए कृषि में लाभप्रद होती हैं, आपकी जो कहीं उन्नति में सहायक होती हैं। तो आज भी कुछ ऐसा ही होगा। स्वागत करते हुए बता देती हूँ आपको, मैं हूँ आपके साथ आरती।
और मैं अश्विनी। और किसान मित्रों, जैसा कि आरती ने बताया कि हमारी कोशिश यही रहती है कि कृषि क्षेत्र की सारी जानकारी और नवीनतम जानकारी आप तक सीधे तौर पर पहुंचे, तो आप ध्यान से सुनते रहिए। और आज भी जो आपके लिए लेकर आए वो बहुत खास है और उसमें आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी जानकारियां हैं।
जी हाँ, हमारे कार्यक्रम में कुछ विषय होते हैं जिन पर हम आपसे बातें करते हैं, हमारे एक्सपर्ट्स भी आपको बताते हैं काफी कुछ और साथ ही साथ कुछ अलग जानकारियां भी होती जैसे कि हम आपको बता ही रहे हैं। तो आज भी एक रेडियो रिपोर्ट हम आपके लिए लेकर आए हैं जो विशेष है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की तिरानवेवीं वार्षिक आम बैठक पर आधारित है ये रिपोर्ट, जो कि बीते शनिवार यानी कि 26 मार्च को हुई थी। तो आइए, क्या कुछ है इस रिपोर्ट में, क्या हुआ था उस समारोह में और क्या कुछ बातें हुई थी, सब जान लेते हैं यहीं पर बैठे बैठे इस रिपोर्ट के माध्यम से।
विगत दिनांक 26 मार्च 2022 को नई दिल्ली के भारत रत्न सी सुब्रमण्यम सभागार में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की तिरानवेवीं वार्षिक आम बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर, केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री श्री पुरुषोत्तम रूपाला, केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण राज्य मंत्री श्री कैलाश चौधरी, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के महानिदेशक डॉक्टर त्रिलोचन महापात्रा सहित परिषद के सभी उप महानिदेशक, सहायक महानिदेशक, पूरे देश से आए विशिष्ट अतिथियों और कृषि वैज्ञानिकों ने भाग लिया। बैठक की शुरुआत आईसीएआर गीत के साथ हुई।
जय जय कृषि परिषद भारत की, सुखद प्रतीक हरित भारत की। कृषि धन पशुधन मानव जीवन, दुग्ध मत्स्य फल यंत्र सुवर्धन।
शस्य श्यामला छवि भारत की, जय जय कृषि परिषद भारत की।
सबसे पहले भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अपर सचिव डॉक्टर संजय गर्ग ने सभी का स्वागत करते हुए कहा।
सभी को विदित है कि देश के कृषि क्षेत्र के विकास में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का एक बहुत बड़ी अहम भूमिका है। देश को खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर बनाने में तथा साथ ही खाद्यान्न निर्यात को बढ़ाने में आईसीएआर द्वारा विकसित तकनीकों व अधिक पैदावार वाली किस्मों का जो विकास हुआ है उसका भी एक बहुत बड़ा उल्लेखनीय योगदान, जो हमारी यात्रा अभी तक स्वतंत्रता से लेकर आज तक की जो कृषि के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने की, और न केवल आत्मनिर्भर बनने की बल्कि हम एक बड़ी मात्रा में निर्यात भी कर रहे हैं कृषि उत्पादों। तो इस यात्रा में आईसीएआर की एक उपलब्धियों का बहुत बड़ा योगदान रहा है। साथ ही इसमें हमारे किसान भाइयों की कड़ी मेहनत, राज्य सरकारों की नीतियां, केंद्र सरकारों की नीतियां और सभी ने मिलकर इस क्षेत्र में काम किया है। लेकिन परिप्रेक्ष्य बदल चुका है। पिछले 50-60 सालों में जहां हमें कृषि के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनना था, वो एक प्रायोरिटी थी, एक प्राथमिकता थी। लेकिन आज आत्मनिर्भर तो हम बन चुके हैं, निर्यात भी कर रहे हैं, लेकिन आज संसाधनों पर बहुत बड़ा दबाव है, चाहे वो पानी हो, चाहे वो मिट्टी हो, पर्यावरण हो। तो संसाधनों के दबाव के चलते जो नई नई तकनीकियां, प्रिसीजन Agriculture, स्मार्ट Agriculture, ताकि कम रिसोर्सेज में, कम संसाधनों में ही अधिक उत्पादन लिया जा सके, गुणवत्ता भी सफर ना हो, तो एक इस ओर जो हमारी अब एक नई यात्रा जो शुरू हो चुकी है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की, जहां नई नई तकनीकें, smart agriculture, precision agriculture, use of internet, artificial intelligence, इस सब क्षेत्र की तरफ हमें भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को आप सभी के माध्यम से आगे ले जाना है।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के महानिदेशक डॉक्टर त्रिलोचन महापात्रा ने परिषद की साल भर की उपलब्धियों के बारे में जानकारी देते हुए कहा।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की योगदान भारतीय कृषि में जबरदस्त रहा है। भारत सरकार के नीति नियम का मुख्य भूमिका रहा है और किसान भाइयों का एवं राज्य सरकार के सब सभी अधिकारी एवं मंत्रियों का भी इसमें जबरदस्त योगदान रहा है। उसका नतीजा ये है कि फसल उत्पादन में काफी वृद्धि हुई है और टोटल फूड प्रोडक्शन, शस्य उत्पादन का जो ब्यौरा दिया गया है, 16-17 में 275 मिलियन टन था। अब वो सेकेंड एडवांस एस्टिमेट 2021-22 के मुताबिक 316 मिलियन टन में पहुंचा है और इसी तरह का अन्य उत्पादन में भी काफी बढ़ोतरी हुआ है। टेक्नोलॉजी किसान के पास जा रहा है, सब लोगों के सहायता सहयोग से जा रहा है, यह अत्यंत खुशी की बात है। और ये एक उदाहरण है कैसे दलहन उत्पादन में हम लोग एक क्रांति लाने में सफल हुए हैं। 2014-15, 15-16 का अगर डेटा देखा जाए, उत्पादन 16-17 मिलियन टन में अटका हुआ था और 16-17 से शुरू करके अब तक 6 से 8 मिलियन टन अधिक उत्पादन दलहन में हुआ है। और इसके कारण हमारे जो आयात हुआ था उसमें करीब करीब 50 प्रतिशत कम हुआ है। यह अत्यंत सराहनीय है और इसमें सबका योगदान है। विशेष रूप में भारत सरकार का जो योजनाएं रहे और जो नीति नियम रहा, विशेष रूप में दो मिलियन टन बफर स्टॉक, ज्यादा प्रोक्योरमेंट और एमएसपी बढ़ाना, उसके तहत एरिया बढ़ा, उत्पादकता बढ़ी और नए बीज किसान के पास पहुंचे। अब 70 प्रतिशत से ज्यादा नए बीज पहुंचाने के लिए हम प्रयास जारी है और आगे उसको 80 प्रतिशत से ज्यादा करने की आवश्यकता है। और इसी तरह का ज्यादा से ज्यादा डेमोन्स्ट्रेशन करते हुए किसान भाइयों को नए टेक्नोलॉजी का क्या फायदा है उसको दिखाते हुए ये संभव हुआ है और इसको आगे बढ़ाना है ताकि हमारा जो आयात है उसको शून्य कर दिया जाए, कंप्लीट इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन हो पाए। अगले दो तीन साल में संभव हो पाएगा अगर सब लोग मिलकर काम करेंगे। जय हिंद।
इस अवसर पर केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री श्री पुरुषोत्तम रूपाला ने अपने वक्तव्य में कहा।
बहुत ही एक उत्कृष्ट काम हमारे साइंटिस्टों ने पशुपालन के क्षेत्र में किया है, जो ब्रीडिंग का इम्प्रूवमेंट करने का काम चल रहा है। क्योंकि हम जब बात करते हैं कि हम दुनिया में सबसे बड़े दूध उत्पादक हैं तो हमारा सीना थोड़ा तन जाता है, मगर बाद में कोई पूछे कि भी आपके एवरेज प्रोडक्शन क्या है तो थोड़ा आंखें नम कर देनी पड़ती है। उसी का इलाज हमें ढूंढना चाहिए। तो ये जो बन्नी भैंस में आपने वो सक्सेसफुली वो कर दिया है इम्प्रूवमेंट का, उसको थोड़ा और कॉमर्शियली करके हम कैसे बढ़ा सके। और गिर सोमनाथ के एक किसान ने इंडिविजुअली भी इसको करके दिखाया और वो बच्चे को मैं मिलके भी आया हूँ, उसको जैसे ही जल्दी कैसे कर सकते हैं। तो ये मैं इसका उल्लेख इसलिए कर रहा हूँ कि भैंस जो है वो दूध उत्पादन के क्षेत्र में दुनिया में कोई इसका इस्तेमाल ही नहीं कर रहा है, और उनका जो दूध है उससे जो चीज बनता है उसका आपके लिए दुनिया में कोई कॉम्पिटिटर नहीं। सो हम एक्सपोर्ट की दिशा में जो आप आज हमको फिगर दे रहे थे, इससे हमें बड़ा अच्छा लग रहा था, उसमें और भी अच्छा काम हम कर सकते हैं। इसको आइडेंटिफाई करके, जैसे आज गाय के दूध का मैं उदाहरण कभी-कभी बोला करता था कि अहमदाबाद में बंसी गिर गाय है, वो 200 रुपया लीटर दूध बेच रहा है, उसने ब्रांड कर दिया और अभी लोगों में अवेयरनेस आ गया है कि भी ये गिर गाय का दूध खाने से अपनी इम्यूनिटी बढ़ जाती है। पूरी दुनिया में ये बात चली गई है, इसके लिए अभी हमें किसी को समझाने की जरूरत नहीं है। हमें सिर्फ इतना ही बताना है कि ये हमारा दूध है वो गिर ब्रांड का है, बस अपनी कीमत आपको मिल जाएगी। ऐसे ही ये भैंस का जो दूध है उसमें से जो चीज बनता है उनकी दुनिया में बड़ी डिमांड है और इसमें कोई कंपटीशन हमारे सामने नहीं है। तो उसी दिशा को भी प्रमोट करने के लिए हमें कोई योजना भी निकालने की आवश्यकता है और उस दिशा में आगे बढ़ने की आवश्यकता है। हमारे किसानों की तपश्चर्या, हमारे वैज्ञानिकों की तपश्चर्या, आपने बीज में, टेक्नोलॉजी में, उपचार में जो आपने परिश्रम किया है, जो साधना की है और इनके ऊपर हमारे किसानों ने जो परिश्रम को जोड़ा है, इसकी बदौलत है कि आज भारत फूड सिक्योरिटी के बारे में हम इतने अच्छे जगह पे पहुंच पाए हैं। इसमें आपकी तपश्चर्या को मैं धन्यवाद करता हूं, इसको साधुवाद देता हूं। आईसीएआर की ये यात्रा और तेज गति से और तेजस्विता से आगे बढ़े, इसी शुभकामना। मेरा नमस्कार।
केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण राज्य मंत्री श्री कैलाश चौधरी ने सभी को संबोधित करते हुए कहा।
जैसा कि हम सब जानते हैं, जितने अचीवमेंट हमारे कृषि आईसीएआर के द्वारा लगातार किए गए हैं और इसके ऊपर हमें और आगे बढ़ने की भी हम सबको आवश्यकता है। और इसके लिए मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि हमें आने वाले समय के अंदर नई तकनीकी की ओर भी जाना पड़ेगा और अधिक हम किस तरह से किसान से जुड़े और जो हमारा रिसर्च है वो किसान तक कैसे पहुंचे, इस दृष्टि से भी हमें काम करने की आवश्यकता रहेगी। और वो इसलिए मैं आपसे कहना चाहूंगा, जैसा कि हम सब जानते हैं, मुख्य रूप से हमारे जो आईसीएआर के द्वारा जो रिसर्च किए और उसके अंदर हमने इस बात का विशेष ध्यान दिया कि नई तकनीकी किसान तक पहुंचे और साथ ही उत्पादकता में वृद्धि हो। और उसी का परिणाम है कि उत्पादकता में जहां पहले एक समय था कि हम आयात किया करते थे, लेकिन अब हम सरप्लस हैं। इसको हम निश्चित रूप से एक अपना अचीवमेंट मानते हैं। लेकिन अभी अगर हम देखें तो हमें विश्व स्तर पर अगर जाते हैं तो हमें बहुत कुछ आगे बढ़ने और भी कई गुंजाइश हैं जिनको हमें करने की आवश्यकता है। कृषि के अंदर जैसे मैकेनाइजेशन के अंदर अगर बात करें तो विश्व के कई ऐसे देश हैं जहां पर अगर मैकेनाइजेशन का अगर आकलन करें तो जहां हम अभी मैकेनाइजेशन के अंदर 35 से 40 प्रतिशत के ऊपर हैं, लेकिन कई ऐसे देश हैं जो कृषि के अंदर आगे हैं, उनके लगभग 80 से 90 प्रतिशत मैकेनाइजेशन के अंदर वो पहुंच चुके हैं। फूड प्रोसेसिंग की बात करें तो फूड प्रोसेसिंग के अंदर भी मुझे लगता है कि विश्व स्तर पर जो 35 से 40 परसेंट का रेशियो है, लेकिन फूड प्रोसेसिंग के अंदर भी हमारे यहाँ पर लगभग 15 प्रतिशत के ऊपर हम हैं। तो इस दिशा में अगर हम काम करेंगे तो जो प्रधानमंत्री जी का विजन है उसको हम निश्चित रूप से डबलिंग इनकम नहीं, उससे भी आगे हम जा पाएंगे। इसके ऊपर हम सबको काम करने का आवश्यकता है।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की तिरानवेवीं बैठक में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर ने अपने उद्बोधन में कहा।
आज हम अनुसंधान परिषद की वार्षिक आम सभा की बैठक में उपस्थित हैं। मैं समझता हूं कि यह सदन बहुत ही सौभाग्यशाली है। उन्नीस सौ उनतीस में यह यात्रा प्रारंभ हुई थी आईसीएआर की, और ये जो एजीएम है इस एजीएम में जो कुछ वर्ष भर के लिए मैंडेट तय होता है, भारत सरकार की जो प्राथमिकताएं होती हैं उन पर आईसीएआर काम करता है। आज हमारे वैज्ञानिकों के अनुसंधान का परिणाम है, किसान के परिश्रम का परिणाम है कि खाद्यान्न के क्षेत्र में हम अपनी आवश्यकता के अधिक खाद्यान्न का उत्पादन करते हैं। खाद्यान्न के बारे में कई बार विचार होता है तो उत्पादन हमारे साथ सामने समस्या नहीं है, उसका रखरखाव और प्रबंधन हमारे लिए कठिनाई का कारण बन गया। लेकिन इस दिशा में भी निरंतर और काम करते रहने की आवश्यकता है। लेकिन खाद्यान्न के अतिरिक्त भी अगर हम बागवानी का क्षेत्र देखें, दुग्ध उत्पादन का क्षेत्र देखें, पशुपालन का क्षेत्र देखें, फिशरीज का क्षेत्र देखें, इस क्षेत्र में भी दुनिया में अगर प्रतिस्पर्धा हो तो कहीं-कहीं हम पहले स्थान पर हैं और कहीं-कहीं हम दूसरे स्थान पर हैं। लेकिन आज आवश्यकता इस बात की है कि आप सबके अनुसंधान के परिणाम स्वरूप कृषक की मेहनत, उसकी दृष्टि, उसके घनघोर परिश्रम के कारण आज हम सबके सामने यह सवाल खड़ा हुआ है कि हमारा जो उत्पाद है उसकी गुणवत्ता कैसे बढ़े, उसकी साख कैसे बढ़े, दुनिया में वो एक विश्वसनीय ब्रांड के रूप में कैसे स्थापित हो। इस दिशा में किसान भी चिंतित है, सरकार भी चिंतित है और यह वक्त की जरूरत भी है। जब हम किसान की आमदनी बढ़ाने की बात करते हैं तो यह जरूरी है कि उसके उत्पादन का उसको वाजिब दाम मिलना चाहिए। वाजिब दाम तब मिलेगा जब फसल की गुणवत्ता ठीक होगी, प्रोसेसिंग आगे बढ़ेगी, प्रोसेसिंग में किसान का हिस्सा होगा, किसान टेक्नोलॉजी का उपयोग करके अपनी लागत को कम कर सकेगा, गुणवत्ता बढ़ाने में योगदान कर सकेगा। तो इस दृष्टि से समग्र प्रयत्न करने की आवश्यकता है। नेचुरल Farming, ऑर्गेनिक Farming के विषय में काफी चर्चा देश में भी है, दुनिया में भी है। नेचुरल Farming के लिए प्रधानमंत्री जी का बल भी है और इसलिए सामान्य तौर पर हमारी मान्यता ये रहनी चाहिए कि हम किसी भी प्रकार की पद्धति के विरुद्ध नहीं हैं, लेकिन हिंदुस्तान में जितनी भी पद्धतियां उपलब्ध हैं, देश का किसान उन सब उपलब्धियों का सक्षमता के साथ उपयोग करे और उन पद्धतियों के साथ खेती करके अपनी आमदनी को बढ़ावे और साथ ही एक दूसरे की साथ जो पूरकता का हमारा प्रकृति का सिद्धांत है, उस सिद्धांत का भी कहीं ना कहीं पालन हमारी भारतीय पद्धतियों में से होता है। आज हम सब तिरानवेवीं वार्षिक आम सभा में यहाँ बैठे हुए हैं। 2029 में आईसीएआर का सौवां वर्ष होगा। किसी भी व्यक्ति के जीवन में या संस्था के जीवन में सौवां वर्ष सफलतापूर्वक पूर्ण करना निश्चित रूप से बहुत ही बड़ी उपलब्धि होती है। मैं समझता हूं कि आज 2022 से ही हमको 2029 की रूपरेखा बनाना चाहिए और जब 100 वर्ष पूरे हों तो राष्ट्रीय आयोजन भी हो और अंतर्राष्ट्रीय आयोजन भी हो, ऐसी हमारी सबकी तैयारी रहनी चाहिए। आप सबको इस अवसर पर बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।
इसी के साथ नई दिल्ली के भारत रत्न सी सुब्रमण्यम सभागार में आयोजित भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की तिरानवेवीं वार्षिक आम बैठक पर आधारित ये रेडियो रिपोर्ट संपन्न होती है। स्वर शशि कपूर, सहयोग सुरेंद्र कुमार और प्रस्तुतकर्ता शिवनंदन लाल।
तो साथियों, अभी आप सभी ने सुना एक रेडियो रिपोर्ट को, जो कि भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान परिषद की तिरानवेवीं वार्षिक आम बैठक पर आधारित रिपोर्ट थी। क्या कुछ हुआ था इस रिपोर्ट में आपने सब जाना कि किस तरह से भारत को जो कृषि क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन सकता है और साथ ही साथ नई नई जो तकनीक है अश्विनी, उनका उपयोग करके किस तरह से आगे बढ़ सकता है।
बिल्कुल। हाँ, और किसान मित्रों, रिपोर्ट सुनवाने का उद्देश्य यही था कि ताकि आपको भी प्रोत्साहन मिल सके कि जिस तरह से नई नई तकनीकें गांव-गांव तक पहुंच रही हैं तो उसके लिए आपकी सहभागिता भी बहुत ज़रूरी है। तो हमें पूरी उम्मीद है आपने ये जो रिपोर्ट है ध्यान से सुनी होगी और इसमें जितनी बातें बताई हैं उनकी तरफ ज़रूर प्रोत्साहित होंगे।
जी हाँ, और अब वापस आते हैं एक छोटे से अंतराल के बाद।
हर जोखिम से निकल कर फसल आए, सुरक्षित हो जाए। फसल बीमा से हर किसान अब आत्मनिर्भर हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए, कोई डर नहीं। अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाए, कोई फिक्र नहीं। क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा.
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान. अब आपकी है बारी.
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण.
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच. कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
स्वागत है कार्यक्रम किसान की बात में आप सभी का। और अब साथियों समय हो गया है,
आए हैं लेकर मौसम अनुमान, सुन लो भैया देकर ध्यान।
जी हाँ, तो मौसम की बात करते हैं साथियों। बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर जो गर्म हवाएं हैं वो तेज हो रखी है। इनमें जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश, पंजाब है, राजधानी दिल्ली है, राजस्थान के अधिकांश हिस्से हैं, मध्य प्रदेश के कुछ एक हिस्से, पश्चिमी भाग में ज्यादा देखने को मिल सकता है।
विदर्भ में, साथ ही गुजरात, सौराष्ट्र के भी कुछ हिस्से हैं जहां पर गर्म हवाएं अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान थपेड़े मार सकती है, यानी कि तेज रह सकती है। वहीं पे कुछ ऐसी जगह हैं दक्षिण भारत में जहां पर हल्की बूंदाबांदी देख सकते हैं, बिजली भी बिजली की गर्जना भी हो सकती है, जिनमें तमिलनाडु है, साथ ही साथ लक्षद्वीप है, केरल के जो तटीय इलाके हैं वो भी है। ये था मौसम का हाल और जान लेते हैं क्या है बाजार भाव।
आओ करें अब मंडी की चर्चा, फल सब्जी पर कितना खर्चा।
किसान मित्रों, फलों से शुरुआत करते हैं। शिमला सेब का भाव मंडी में रहा नब्बे रुपये प्रति किलो, अमरूद पैंतीस रुपये, चीकू बाईस रुपये, नासिक अंगूर बिका सत्तर रुपये प्रति किलो, सफ़ेदा आम डेढ़ सौ रुपये प्रति किलो और मौसम्बी का भाव रहा पचास रुपये प्रति किलो। सब्जियों पर आ जाते हैं अब। आंवला बिका अट्ठाईस रुपये प्रति किलो, बैंगन पंद्रह रुपये, आलू आठ रुपये। हाइब्रिड खीरा की बात करें तो इसका भाव रहा अट्ठारह रुपये और देसी खीरा बीस रुपये, अदरक बत्तीस रुपये और नींबू का भाव रहा नब्बे रुपये प्रति किलो।
जी, तो ये रहा बाजार भाव। और साथियों, kisan ki बात कार्यक्रम में जैसा कि हर बार हम एक विषय भी लेकर आते हैं आपके लिए, जिसके बारे में हम आपको बताते हैं कि क्या कुछ आप कर सकते हैं खेती से जुड़ा हुआ। तो आज का विषय भी थोड़ा अलग सा अश्विनी, कि कृषि में उद्यमिता विकास के अवसर किस तरह से तलाशे जा सकते हैं, किस तरह से उस पर कार्य किया जा सकता है।
हाँ। तो जिस तरह से आपने वो रिपोर्ट सुनी, इसी तरह से आप ये जानकारी भी सुनिए और इसमें हम आपसे गुजारिश करेंगे कि जो भी आपको इम्पोर्टेंट लगे उसको नोट डाउन करें और फिर क्योंकि आप भी अपग्रेड हो चुके हैं तो वेबसाइट पर जाकर सीधे तौर पर और ज़्यादा जानकारी लें।
जी।
हालांकि हमारा प्रयास है कि हर एक क्षेत्र को, हर एक बात को आप तक सीधे तौर पर पहुंचाया जाए, लेकिन फिर भी अगर आपको कुछ कभी रहता है कि कुछ सवाल आपके मन में है तो आप वेबसाइट के माध्यम से जान सकते हैं।
जी। जी, तो इस विषय पर सुनते हैं ये चर्चा जिसमें बता रहे हैं विशेषज्ञ हमारे डॉक्टर मंजीत सिंह नैन जी, जो कि प्रधान वैज्ञानिक है पूसा भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में, और इनसे बातचीत कर रहे हैं शिवनंदन लाल जी।
किसानों में उद्यमिता का विकास कैसे किया जाए, उसके क्या फायदे हैं और कृषि का विकास इसके द्वारा कैसे किया जा सकता है, इन सब बातों की जानकारी के लिए आज हमारे स्टूडियो में उपस्थित हैं डॉक्टर मंजीत सिंह नैन, जो कि प्रधान वैज्ञानिक हैं कृषि प्रसार संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली में। डॉक्टर नैन जी, कार्यक्रम में आपका स्वागत है। जो हमारे किसान भाई खेतीबाड़ी करते हैं और निश्चित तौर पे किसान भी एक वैज्ञानिक हैं, क्योंकि सारे कार्य वो कुछ अनुमानों से करते हैं, कुछ तकनीक से करते हैं, लेकिन उनमें भी उद्यमिता का विकास अगर कर दिया जाए तो निश्चित तौर पे हमारी खेती थोड़ा और आधुनिक हो जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगा कि ये उद्यमिता विकास है क्या चीज?
देखिए, जो कुछ भी हम कार्य करते हैं उस कार्य में एक पूर्वानुमान के साथ कोई संगठनात्मक कार्य करे जिससे रोजगार मिले और लोगों को जो रोजमर्रा के तरीके से कमाई के साधन हैं उनको बढ़ाया जा सके, उसी को उद्यमिता कहते हैं। इसमें अवसरों को पहले से पहचानना, गुणात्मक या जिसे कहते हैं कैलकुलेटेड रिस्क, आप कैलकुलेट कर लें, अपनी जोखिम का पहले से अंदाजा लगा लें। देखिए, गैम्बलिंग और रिस्क टेकिंग यानी कि जुआ और जोखिम का आकलन, ये दोनों अलग अलग पहलू हैं। यहाँ उद्यमिता में हमारा जोखिम का आकलन करना बहुत जरूरी है। किसी भी कार्य को करने के लिए हम केवल अवसर देखा और उसमें कूद नहीं पड़ेंगे, लेकिन उस अवसर में क्या जोखिम हो सकती है, उन जोखिमों से हम कैसे निजात पा सकते हैं, ये सब अंदाजा लगा के और एक रोजगार के अवसर पैदा करना, एक संगठनात्मक तरीके से रोजगार पैदा करना, इसी को उद्यमिता कहते हैं।
जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल जिस तरीके से आपने बताया है कि कोई भी कार्य को केवल अवसर न समझ के शुरू किया जाए, पहले तो उसमें पूरा हिसाब लगाया जाए कि इसमें कहाँ कहाँ पे नुकसान हो सकता है, कहाँ कहाँ पे इसका फायदा हो सकता है।
बिल्कुल।
तो इन सब बातों का ध्यान रख के अगर उसको शुरू किया जाए तो वही उद्यमिता है। तो डॉक्टर साहब, ये कृषि में उद्यमिता कैसे की जा सकती
देखिए, कृषि को आज तक हमारा किसान दो तरीके से, दो ही मुख्य बिंदुओं पर ध्यान देता आया है। अच्छी तरीके से बोया जाए, उसकी अच्छी सेवा की जाए फसल की, और उससे अच्छी पैदावार हो जाए।
है?
अच्छी पैदावार हो जाए तो उसका, उससे आज का जो व्यावसायिक जमाना चल रहा है, उस व्यावसायिक जमाने में केवल अच्छी पैदावार से कुछ ज्यादा हासिल नहीं हो पाता। आप देखते होंगे जिस वक्त फसल आती है उस वक्त दाम बड़े कम होते हैं, उसके बाद दो महीने बाद थोड़ा सा दाम बढ़ते हैं, तीन महीने चार महीने बाद उसके दाम और ज्यादा बढ़ जाते हैं।
जी।
तो यदि हमने एक बहुत अच्छी पैदावार कर भी ली और उस वक्त आपको जो मूल्य है वो पूर्ण नहीं मिला, तो किसान की जो चार महीने पांच महीने की मेहनत है उसको वाजिब लाभ नहीं मिलेगा। दूसरी तरफ यदि किसान इसी कार्य को एक उद्यम की तरह से करे, उद्यम का मतलब ये है पहले से आकलन कर ले कि देश में, मान लिया मैं आपको एक उदाहरण गेहूं का ही लेके दे चलता हूं।
जी।
गेहूं के लिए हमारे देश में समर्थन मूल्य का प्रावधान है। समर्थन मूल्य, फसल जब कटती है तो सरकार समर्थन मूल्य पर गेहूं को खरीदती है। उसके बाद जब वही गेहूं मिल में जाता है और थैली में आटा पैक होके आता है तो वो समर्थन मूल्य से कई प्रतिशत ज्यादा हो जाता है।
उसके दाम बढ़ जाते। जी।
मोटा मोटी यदि हम माने कि अठारह साढ़े अठारह रुपए किलो यदि समर्थन मूल्य में हमारा गेहूं जाता है तो कहीं भी आपको थैली बंद आटा तीस रुपए पैंतीस रुपए किलो से कम नहीं मिलता। यदि हम इसी की बात, छोटे स्तर की बात करें, किसानों को समझने के लिए आसानी होगी कि भाई यदि हम गेहूँ को पीसा, पिसाई की, पहले उससे पिसाई करने से पहले सफ़ाई की, पिसाई की और थैली में बंद कर दिया। केवल इस कार्य में मुझे नहीं लगता कि तीन चार रुपए किलो से ज़्यादा का खर्चा आएगा। यहाँ तक कि उसकी मार्केटिंग भी करेंगे तब भी किसान को उसकी कीमत कुल मिला के अठारह और तीन चार पाँच रुपए और मान लो पच्चीस रुपए, लेकिन तीस रुपए किलो से कम कहीं भी नहीं बिक रहा। इसको यदि एक वो आदमी जिसके पास, जिसना गेहूँ को बोया, ना गेहूँ को काटा, ना गेहूँ को जानता, लेकिन फिर भी प्रॉफिट ले रहा है, लाभ ले रहा है, तो क्या इसी कार्य को हमारे किसान भाई नहीं कर सकते?
प्रॉफिट ले रहा है,
ये तो बड़ा आसान है, छोटे छोटे, बहुत बड़े बड़े उद्यम नहीं तो छोटे छोटे, जिसमें कम प्रसंस्करण हो, कम लागत लगे, आपके पास मशीनें कम लागत की हो, वहाँ से शुरुआत की जा सकती है।
जी।
धीरे धीरे इसका विकास करके इसको राज्य स्तर पर, देशव्यापी स्तर पर ले जाया जा सकता है। इस तरीके से जो विकास होगा उसको उद्यमी विकास का रूप दे सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, जिस तरीके से आपने बताया कि गेहूँ में गेहूँ के बजाय आटा बनाकर किसान भाई बेचे तो फायदा होगा, उसी तरीके से अपना जो दलहन है,
बिल्कुल दलहन सब फसलों में उसी तरह का प्रावधान कर सकते हैं। देखिए, जब हम दलहन की पूरी साबुत दाने को हम बेच के आते हैं, तब कहीं सरकारी जो समर्थन मूल्य है किसी फसल का पैंतालीस सौ रुपए क्विंटल, किसी का बावन सौ रुपए क्विंटल, और जब हमारी थाली में वो पहुँचती है तो सौ रुपए किलो, एक सौ पचास रुपए किलो, एक सौ बीस रुपए किलो, कम से कम यदि बात करोगे तो अस्सी रुपए किलो। तो जब हमारे पास दाना था, दलहन का दाना था, किसान के पास दाना था, तो वो पैंतालीस रुपए किलो था, और जब वो आपके थाली में आया तो वो सौ रुपए किलो हो गया।
जी,
तो हमारा कहने का मतलब है कि यदि उद्यमिता की बात यदि हम करें तो उद्यमिता का मुख्य उद्देश्य यह है कि जो उत्पादक है उसको कंज्यूमर के पैसे का ज्यादा से ज्यादा हिस्सा मिले। अभी यदि सौ रुपए की बात करें दलहन की, सौ, सौ रुपए में एक किलो दाल मिली तो किसान के हिस्से में तो उसमें से केवल पैंतालीस रुपए गया, और उस पैंतालीस रुपए में से भी उसने लगभग तीस रुपए खर्च किए थे।
लागत में। लेकिन अगर किसान के अंदर ये सारी जानकारी करानी है तो उसके लिए आपके संस्थान में क्या कोई प्रशिक्षण या ट्रेनिंग के कार्यक्रम चलाए जाते हैं?
देखिए, भारत सरकार ने आजकल तो एक अलग से मंत्रालय भी शुरू किया हुआ पिछले तीन चार साल से, उद्यमिता विकास, उद्यमिता एवं कौशल विकास मंत्रालय। उस मंत्रालय के तहत बहुत सारी स्कीमें हैं जिनके तहत किसानों को सब्सिडी भी दी जाती है, प्रशिक्षण भी दिए जाते हैं, उनको बाद में मार्केटिंग में मदद भी की जाती है। इसके अलावा हर जिले में एक कृषि विज्ञान केंद्र होता है।
जी।
उस कृषि विज्ञान केंद्र में समय समय पर इस तरह के प्रशिक्षण दिए जाते हैं ताकि किसानों को उद्यमिता विकास किया जा सके। दो तरह के उद्यमिता विकास के लिए दो तरह के प्रशिक्षण मुख्यतः होते हैं, एक तो तकनीकी ज्ञान का, एक व्यावहारिक ज्ञान का।
जी।
जिसकी बात आप कह रहे हो कि किसानों को जोखिम का आकलन कैसे करें, उनमें उद्यमिता के बारे में भावना कैसे पैदा करें, वो व्यवहारिक ज्ञान वाला पहलू है।
जी।
उस व्यवहारिक ज्ञान की बात करें तो कोई भी यदि हम प्रशिक्षण करते हैं उद्यमिता विकास के लिए तो पहले हम कोशिश करते हैं कि लगभग एक दिन व्यवहारिक ज्ञान पर लगाया जाए और बाकी के दो या तीन दिन तकनीकी ज्ञान पर लगाए जाएं, क्योंकि तकनीकी ज्ञान तो आदमी रिवाइव भी कर सकता है, दोबारा से कहीं से पूछताछ भी कर सकता है। सबसे पहला पहलू है कि व्यावहारिक तौर पे एक आदमी को उद्यमी बनने के लिए तैयार होना, ये सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण।
जी बिल्कुल, व्यवहारिक तौर पर किसी भी उद्यमी बनने के लिए आपको व्यवहारिक तौर पर, मानसिक तौर पर भी तैयार रहना बहुत ज़रूरी है अश्विनी।
बिल्कुल, और इसके साथ साथ तकनीकी ज्ञान का अगर समावेश मिल जाए तो क्या ही कहने।
जी बिल्कुल, उम्मीद है आज की ये चर्चा भी आपको बहुत पसंद आएगी। शिवनंदन लाल जी जुड़े हुए थे, डॉक्टर मंजीत सिंह नैन से बात की उन्होंने और आप तक ये चर्चा पहुंचाई। फिलहाल आज के कार्यक्रम किसान की बात से मुझे आरती को दीजिए इजाजत।
और मुझे अश्वनी को नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।